छत्तीसगढ़ विधानसभा के आज प्रश्नकाल में रीपा से संबंधित अनेक प्रश्न आए। धरमलाल कौशिक, अजय चंद्राकर, पुन्नूलाल मोहले सहित अन्य विधायकों ने भी रीपा को लेकर के सवाल खड़े किए और इसमें विभिन्न मदों के जरिए हो रहे भुगतान पर सवाल खड़ा किया। धरमलाल कौशिक का कहना था कि ऐसे दो वित्तीय वर्षों में लगभग 600 करोड़ रुपए से अधिक का ये मामला है जिस पर गंभीर भ्रष्टाचार हुए हैं और इसकी जांच कराई जानी चाहिए, क्योंकि ऐसे कई रीपा स्थल हैं जहां उपकरण तक नहीं खरीदे गए हैं और प्रोजेक्ट रिपोर्ट की लागत में भी फर्क नजर आ रहा है। कहीं इसे 80 लाख रुपए में बनाया गया है और कहीं इसे 50 लाख रुपए की राशि में बनाया गया है। इस पर जवाब देते हुए उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा ने कहा कि इस पूरे मामले की ऑडिट कराई जानी चाहिए। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि इस पूरे प्रकरण की जांच होगी और तीन माह के भीतर ही इसकी रिपोर्ट आएगी। उन्होंने सदन में विभिन्न मदों के जरिए किए जाने के भुगतान को भी बताया।
आवश्यकता के अनुरूप जिसमें उपकरण क्रय है, आ, उसका प्रोजेक्ट बनाना है, काम शुरू करवाना है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन करना है, ऐसे अलग अलग मदों के कारण हर स्थान पर एक जैसी राशि नहीं है, वो अलग अलग है, जिसकी पूरी सूचना, पूरी जानकारी प्रपत्र के माध्यम से माननीय सदस्य को उपलब्ध कराई गई। इसमें प्रदेश में नवंबर 2023 तक कुल तीन सौ रुपया बनाए जाने थे, स्थापित किए गए हैं और इसमें जो कुल राशि है वो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि वर्ष 22-23 एवं 23-24 में चार सौ इकचालीस करोड़ रुपया का बजट स्वीकृत था, जिसमें से 260 करोड़ रुपए का भुगतान हुआ है और शेष बाकी शेष है। चीफ सेक्रेटरी के हेडिंग हेडिंग में समिति बना करके इसकी जांच कराएंगे। मैंने कहा है इससे पहले आप नहीं।
जो है हो गया। इससे ज्यादा और क्या हो सकता है?